नमस्कार। YouTube channel MATHS ERA and CIVIL ENGINEERING by R P VYAS से मैं R P Vyas B.Tech कर रहे उन सभी स्टूडेंट्स का हार्दिक स्वागत करता हूँ जिनको इंजीनियरिंग मैकेनिक्स सब्जेक्ट के अंदर अपनी तैयारी करनी है एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। आज मैं इस वीडियो में आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट सवाल लेके आया हूँ जो B.Tech थर्ड सेम में 2018 में पूछा गया था। ये जो क्वेश्चन है वो मैं आपके सामने पढ़ के बता रहा हूँ। ये क्वेश्चन है टेन मार्क्स का। Five forces four root three five root three and three kilo newton respectively act at one of the angular points of a regular hexagon towards other five angular points. Find the magnitude and direction of the resultant forces. Of the resultant force होना चाहिए, फोर्सेस नहीं हो सकता। Resultant फोर्स तो एक ही होता है ना। तो find the magnitude and direction of the resultant force. तो इस क्वेश्चन को करने से पहले एक बात हमको समझना पड़ेगा ज्योमेट्री के बारे में कि जो ज्योमेट्री होती है वो किस प्रकार की होती है एक रेगुलर हेक्सागन के लिए। तो आप छोटी कक्षा में पढ़ चुके हैं कि sum of interior angle of a polygon is given by two n minus four right angles. Two n minus four into ninety degree. It is sum of all interior angles. ये किसी भी पॉलीगन की बात कर रहे हैं अपन। एन इसमें क्या होती है? नंबर ऑफ साइड्स। जैसे आप देखते हैं कोई क्वाड्रिलेटरल है, उसमें चार साइड्स होती है ना, तो एन को कितना लेंगे? चार लेंगे, तो दो इंटू चार माइनस चार इंटू नाइन्टी डिग्री, तो दो चौक आठ में चार गए, चार इंटू नब्बे तीन सौ साठ डिग्री। और आप जानते ही हैं कि किसी क्वाड्रिलेटरल यानी किसी चतुर्भुज के चारों कोणों का योग तीन सौ साठ डिग्री होता है। अगर हम ट्रायंगल की बात करें तो एन कितना हो जाएगा? तीन हो जाएगा, तो दो इंटू तीन माइनस चार इंटू नब्बे, यानी कि दो तीन छः में से चार गए, दो इंटू नब्बे यानी कि एक सौ अस्सी degree. And you know very well sum of all the three angles of a triangle is one eighty degree. ऐसे अगर हम पेंटागन लेते हैं तो एन कितना हो जाएगा? पाँच पेंटागन के अंदर, तो वो एन पाँच होने से ये दो इंटू पाँच माइनस चार इंटू नाइन्टी डिग्री, तो दस में चार के छः इंटू नब्बे पाँच सौ चालीस डिग्री हो जाएंगे। हमारे इस क्वेश्चन में बात चल रही है हेक्सागन की, तो दो इंटू छः माइनस चार into ninety, तो बारह में चार के आठ इंटू नब्बे सात सौ बीस डिग्री। तो एक्चुअली ये जो हमने बताया है, uh, two n minus four right angles, it is the sum of all interior angles of a regular, uh, of a polygon, uh, of a polygon, not a regular polygon. ये सभी, uh, जितने भी एंगल्स हैं इंटीरियर उनकी सम है। अब अगर वो पॉलीगन रेगुलर हो, यानी उसकी सभी साइड्स सभी इंटीरियर एंगल्स बराबर हों, तो हर एंगल निकालने के लिए अपन नंबर ऑफ साइड से डिवाइड कर देंगे। जैसे, अ, स्क्वायर होता है, उसमें चार साइड्स होती हैं, चारों बराबर होती हैं, और उसके चारों एंगल जो होते हैं वो 90 होते हैं। तो अगर 360 में 4 का भाग लगा तो 90 आ जाएगा। ट्र-, ये होता है ट्रायंगल जिसके तीनों साइड्स बराबर हो, इक्विलेटरल ट्रायंगल, तो उसको अपन 3 से डिवाइड करेंगे 180 को, तो one eighty by three sixty हो जाएगा। आप जानते ही हैं किसी इक्विलेटरल ट्रायंगल का जो हर एंगल 60 डिग्री होता ही है। रेगुलर पेंटागन अगर होता तो 540 में 5 का भाग लगा देते, तो 540 को जब 5 से भाग लगाओगे तो 108 डिग्री आ जाएगा। तो रेगुलर पेंटागन जो होता है जिसकी पांचों साइड बराबर होती है, उसका हर इंटीरियर एंगल 108 डिग्री होगा, 108 डिग्री होगा। हमारे इस क्वेश्चन की बात चल रही है, तो 6 एंगल की सम 720 डिग्री है, तो एक एंगल कितना होगा, हम 720 में 6 का भाग लगा देंगे तो 120 डिग्री आ जाएगा। अब आप इसको याद ही रख लीजिएगा कि अगर स्क्वायर है तो हर एंगल 90 डिग्री, अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो हर एंगल 60 डिग्री, अगर रेगुलर पेंटागन है तो हर एंगल 108 डिग्री, अगर रेगुलर हेक्सागन है तो हर एंगल 120 डिग्री। ऐसे ही आप रेगुलर ऑक्टागन, डेकागन जो चाहे आप निकाल सकते हैं। अब मैं वापस अपनी प्रॉब्लम पे आता हूँ जो मैंने ली थी क्वेश्चन। तो हमारा क्वेश्चन जो है मैंने पढ़ा था, उसके बाद मैंने इसको सॉल्व किया है पूरा, आप देखिएगा। ये है रेगुलर हेक्सागन जिसकी सभी साइड्स बराबर है। तो जैसे कि मैंने अभी आपको बताया, each interior angle of a regular hexagon, each interior angle of a regular hexagon is equal to two n minus four into ninety. और चूंकि हेक्सागन रेगुलर है तो एन का भाग लगा दिया नंबर ऑफ साइड्स का, तो हमने 120 डिग्री निकाला जो मैंने आपको अभी पेज पे बताया था। अब इसमें कहा गया है कि जो रेगुलर हेक्सागन का एक वर्टेक्स है या एक जो इसका, जो शीर्ष कह सकते हैं हिंदी में इसको, तो एक शीर्ष ये ए, इससे जो बाकी वर्टिसेज है जैसे बी, सी, डी, ई और एफ, उधर जो डायरेक्शन होती है ना, तो A to B, A to C, A to D, A to E and A to F, इधर जो फोर्सेज लग रहे हैं वो आपको दे रखे हैं क्वेश्चन में। 4 kilo newton, root three kilo newton, five kilo newton, root three kilo newton और 3 किलो न्यूटन। हमें इन सभी फोर्सेस का Resultant और उसकी डायरेक्शन पता करनी है।
तो जैसा कि आप जानते हैं कि जब कभी हम किसी पॉइंट पर एक्ट कर रहे दो से ज़्यादा फोर्स की बात करते हैं कि उसका Resultant कितना होगा, तो हमें उन सभी फोर्सेस के हॉरिजॉन्टल से एंगल पता होने चाहिए। तो आप देखिए ध्यान से, मैंने ये इस तरह से समझाया है। देखिए अगर ये एंगल 120 है इंटीरियर, तो ये भी तो 120 होगा। और यहाँ देखिए 120 एंगल चार पार्ट्स में बढ़ गया है, ये एक ए सी, ए डी, ए ई और ये, ये देखिए आप एक पार्ट, दो पार्ट, तीन पार्ट, चार पार्ट, तो ये चारों बिल्कुल इक्वल होंगे बीइंग इरेगुलर पॉलीगन जो होता है। तो 120 में अगर हम चार का भाग लगाएं तो 30 डिग्री होता है, यानी हर एंगल 30 डिग्री है। तो ये 30 हो जाएगा, ये भी 30, ये भी 30, ये भी 30। अगर हम यहाँ से नापना शुरू कर रहे हैं ए बी से, तो ये हो जाएगा 30, ये हो जाएगा 60, ये हो जाएगा 90 और वो हो जाएगा 120, जैसे कि मैंने यहाँ बताया है इस फिगर के अंदर। देखिए ये जो फोर का फोर लग रहा है, फोर किलो न्यूटन, ये तो हॉरिजॉन्टल मान लिया हमने, और ये जो रूट थ्री लग रहा है kilo newton, root three kilo newton, इसका एंगल हो गया थर्टी डिग्री। ये जो फाइव किलो न्यूटन है इसका एंगल हो गया सिक्सटी डिग्री। वो जो रूट थ्री किलो न्यूटन है इसका हो गया नाइन्टी डिग्री, और वो जो तीन किलो न्यूटन है उसका हो गया एक सौ बीस डिग्री। ये जो फोर किलो न्यूटन है ये अलोंग ए बी लग रहा है, ये जो रूट थ्री किलो न्यूटन है ये अलोंग ए सी लग रहा है, ये जो फाइव किलो न्यूटन है वो अलोंग ए डी लग रहा है, और ये जो रूट थ्री किलो न्यूटन है ये अलोंग ए ई लग रहा है, और आखिर में जो ये तीन किलो न्यूटन है ये अलोंग ए एफ लग रहा है। तो मैं आपको ये जो फोर्स सिस्टम है इसका Resultant निकालने के लिए दो मेथड बता रहा हूँ, आपको जो अच्छा लगे आप उसको फॉलो कर सकते हैं। देखिए ये जो पहला मेथड है इसमें मैंने हर फोर्स का एंगल निकाला है इस ओरिजिनल लाइन से जो कि मैंने हॉरिजॉन्टल मानी हुई है। आप इसको यूँ भी कह सकते हैं कि it is positive direction of X axis. मैं इसको मान लीजिए एक्स एक्सिस मान लेता हूँ और ये हो जाएगी फिर वाई एक्सिस, क्योंकि एंगल नाइन्टी है ना ये, और ये हो जाएगा ए बन जाएगा ओरिजिन। तो ये पॉजिटिव डायरेक्शन जब एक्स एक्सिस होती है उससे मैंने सारे एंगल मेजर किए हैं। अभी जो पहला फोर्स है फोर किलो न्यूटन, ये तो एक्स एक्सिस की जो पॉजिटिव डायरेक्शन है उसके अलोंग ही है, इसका एंगल कितना हो जाएगा जीरो डिग्री। ये जो रूट थ्री है इसका थर्टी, उसका सिक्सटी, फिर नाइन्टी, फिर वन ट्वेंटी। आप जानते हैं कि किसी भी फोर्स का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होता है that force multiply by cos theta, और वर्टिकल कंपोनेंट होता है that force multiply by sine theta. जैसे देखिएगा ये कोई फोर्स एफ है, और ये हॉरिजॉन्टल से इसका एंगल है थीटा। तो ये जो होता है कंपोनेंट ये वाला हॉरिजॉन्टल, ये कहलाएगा एफ कॉस थीटा, और ये जो होता है कंपोनेंट वो होगा एफ साइन थीटा। बस कंडीशन ये है कि जो थीटा है वो होना चाहिए हॉरिजॉन्टल से, और हमने सारे एंगल मेजर कर लिए हैं हॉरिजॉन्टल से। तो देखिएगा, हम चाहते हैं निकालना sigma H. What is sigma H? जितने भी ये फोर्सेज हैं उनके हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट्स की algebraic sum, it is algebraic sum of all the horizontal forces. तो ये तो है फोर। अब ये जो रूट थ्री किलो न्यूटन है ये इंक्लाइंड है, तो इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट कितना होगा? मैंने बताया ना एफ कॉस थीटा फॉर्मूला होता है, तो root three cos thirty, root three cos thirty. ये पाँच जिसका एंगल साठ डिग्री है कितना होगा horizontal component? Five cos sixty. ये रूट थ्री जिसका एंगल नाइन्टी डिग्री है कितना होगा? रूट थ्री कॉस नाइन्टी। और वो तीन किलोमीटर जिसका एंगल वन ट्वेंटी डिग्री है तो कितना हो जाएगा? Root three cos one twenty. देखिए इसमें मैंने एंगल वही लिए हैं जो मैंने आपको यहाँ मार्क करके दिखाए, मैंने कोई एक्यूट एंगल नहीं लिया है। अगर एंगल एक्यूट हो, ज़ीरो हो, नाइन्टी हो, नाइन्टी से बड़ा हो तो मैंने सबको ले लिया है। और यहाँ मैंने आ, बिल्कुल प्लस ही लगाया है हर जगह। देखिए प्लस, ये भी प्लस, ये भी प्लस और ये भी प्लस। अब कुछ नहीं, cos zero, cos thirty, cos sixty, cos ninety, cos one twenty की वैल्यू आप जानते ही हैं, सब मैंने पुट कर दी। कॉस ज़ीरो वन होता है, cos thirty root three by two होता है, cos sixty one by two होता है, कॉस नाइन्टी ज़ीरो होता है, cos one twenty minus one by two होता है। अगर आपको वैल्यूज़ पता है वेल एंड गुड, नहीं तो आप वो सीधे ही कैलकुलेटर से निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। <clears throat> लेकिन मैं समझता हूँ जो ये स्टैंडर्ड एंगल्स हैं thirty, ninety, sixty, forty five इस प्रकार के, उनकी साइन कॉस तो आपको ऑलरेडी पता होने चाहिए, कैलकुलेशन ईजी हो जाती है। जब सॉल्व करेंगे तो ये थ्री बाई टू से थ्री बाई टू कट जाएगा, तो इस तरह से four plus five by two करेंगे तो thirteen by two kilo newton आ जाएगा। तो ये हमने जितने ही फोर्स लग रहे थे उन सब के हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट्स को एल्जेब्रिकली जोड़ दिया, ये आ गया तेरह बटा दो kilo newton. Now we are required to find the algebraic sum of all vertical forces. हम ये हम कह सकते हैं कि algebraic sum of all vertical components of forces, ठीक है ना, जितनी फोर्सेज है ना उनके वर्टिकल कंपोनेंट्स की एल्जेब्रिक सम। तो जहाँ हॉरिजॉन्टल में हमने एफ कॉस थीटा लिया था, वहाँ वर्टिकल में एफ साइन थीटा लेंगे, तो सारे फोर्सेस तो वही रहेंगे, चार रूट तीन पाँच रूट तीन और तीन, और एंगल भी वही रहेंगे, केवल कॉस की जगह साइन आ जाएगा। जहाँ जहाँ आप देख रहे थे cos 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 cos, वहाँ वहाँ आ जाएगा साइन साइन इस तरह से। तो आप देखेंगे ध्यान से, four sine zero plus root three sine thirty plus five sine sixty plus root three sine ninety plus three sine one twenty.
अब ये जो साइन जीरो, साइन थर्टी वगैरह की वैल्यू पुट की हमने, तो साइन जीरो जीरो होता है, sine thirty one by two होता है, sine sixty root three by two होता है, साइन नाइन्टी वन होता है, sine one twenty root three by two होता है। ये जब सॉल्व करके हमने ये वैल्यू पुट की यहाँ पे, तो हमको मिल गया eleven root three by two kilo newton. ये सिग्मा भी आ गया, यानी कि algebraic sum of all vertical components of given forces. ये मैंने जो एक्सप्लेन किया इट वाज फर्स्ट मेथड, और मैं सोचता हूँ कि किसी भी स्टूडेंट को ये मतलब ये मेथड ही फॉलो करना चाहिए, कभी इसमें मिस्टेक होने की संभावना कम होती है। एक मेथड और है, वो भी आपको दिमाग में रहना चाहिए। <clears throat> देखिए इस मेथड में क्या होता है कि जो एंगल हम लेते हैं ना, वो हमेशा एक्यूटी होता है, वो कभी ऑब्ट्यूस नहीं होगा। इस बात को आप ध्यान रखें। देखिएगा, जैसे ये हमने बनाया एक्सिस को, एक्स और वाई एक्सिस को, ये एक फोर्स इधर जा रहा है, एक फोर्स इधर जा रहा है, एक फोर्स इधर जा रहा है और एक फोर्स इधर जा रहा है। चलो हमने एक फोर्स यहाँ भी लगा दिया, एक फोर्स यहाँ भी लगा दिया, एक फोर्स यहाँ भी लगा दिया और एक फोर्स यहाँ भी लगा दिया। अब हम इस मेथड में क्या करते हैं कि जो एंगल लेते हैं वो या तो ज़ीरो या नाइन्टी या नाइन्टी से छोटा एक्यूटी होगा, इसमें ऑब्ट्यूस एंगल कंसिडर नहीं करते हैं। जैसे देखिएगा, ये एंगल मान लीजिए थर्टी है और ये जो है इंक्लाइन, इसका यहाँ से एंगल मान लीजिए आप सिक्सटी है। ये जो इंक्लाइंड है इसका यहाँ से मान लीजिएगा थर्टी है और ये जो इंक्लाइंड दिख रहे हैं इसका यहाँ से मान लीजिएगा सिक्सटी है। अब हम क्या करते हैं कि ये जो एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस होती है, आप जानते हैं कि ये प्लस होती है एक्स एक्सिस के अंदर, ये माइनस होती है। वाई एक्सिस ऊपर प्लस होते हैं और नीचे माइनस होते हैं साइन। ये जो फर्स्ट क्वाड्रेंट बना इसमें एक्स भी पॉजिटिव है, वाई भी पॉजिटिव है। ये जो सेकंड क्वाड्रेंट बना इसमें एक्स नेगेटिव है, वाई पॉजिटिव है। ये जो थर्ड क्वाड्रेंट है इसमें एक्स नेगेटिव है, वाई भी नेगेटिव है और फोर्थ क्वाड्रेंट में एक्स पॉजिटिव है, वाई नेगेटिव है। तो ये जो पहला फोर्स है, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इसकी जो डायरेक्शन है, ये देखिएगा पेन की नोक में ऐसे रखी मैंने, ये इस प्रकार से है।
इंक्लाइंड है ये, तो इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इधर को जाएगा, यूँ जाएगा, यानी कि प्लस, और इस फोर्स का वर्टिकल कंपोनेंट ऊपर की ओर जाएगा, यानी कि प्लस, यानी जो फर्स्ट क्वाड्रेंट में दिख रहा है आपको, तो वो इधर भी प्लस उधर भी प्लस, दोनों प्लस हो जाएंगे। ये जो सेकंड क्वाड्रेंट है ये वाला, ये वाला, इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इधर को जाएगा यानी कि माइनस, और वर्टिकल कंपोनेंट ऊपर को जाएगा यानी कि प्लस। ये जो थर्ड क्वाड्रेंट है इस तरह से, इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इधर माइनस, वर्टिकल कंपोनेंट इधर माइनस। ये जो फोर्थ क्वाड्रेंट में दिख रहा होगा ये वाला, ये वाला, इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट इधर प्लस और इसका वर्टिकल कंपोनेंट इधर माइनस। तो ये कितना क्लियर हो गया कि, अ, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ क्वाड्रेंट के अंदर हमने पता लगाया कि हॉरिजॉन्टल वर्टिकल कंपोनेंट किधर जाते हैं। अच्छा, अगर हम कभी सिग्मा एच निकालें, यानी कि, अ, algebraic sum of all the horizontal components of forces निकालें, तो ये जो फोर्सेस हॉरिजॉन्टल हैं, ये, ये वाला, तो इनके साथ अपन कुछ एंगल लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप एंगल लेंगे तो क्या लेंगे, आप एंगल जीरो डिग्री लेंगे, और कॉस जीरो कितना होता है, वन होता है, तो ये आपको एंगल लेना ही नहीं है। यानी कि हॉरिजॉन्टल फोर्सेस को तो लेना है एज it is, अगर इधर लग रहा है तो प्लस, उधर लग रहा है माइनस। माइनस क्यों, ये, ये जो फोर्स इधर लग रहा है ये वाला, इसका एंगल यहाँ से कितना हो जाएगा, वन एटी डिग्री हो जाएगा, और कॉस वन एट्टी माइनस वन होता है, cos one eighty degree equal to minus one. तो हमको ये देखना है कि उसकी तरफ एक्स की जो पॉजिटिव डायरेक्शन है, इधर कोई फोर्स जा रहा है तो प्लस, इधर जा रहा है तो माइनस। अब बात करते हैं वर्टिकल की। अगर हम वर्टिकल की बात करें, सिग्मा we की बात करें, यानी कि algebraic sum of all the vertical components of forces, तो वो फोर्स जो ऊपर की ओर जा रहा है उसको प्लस कहेंगे और नीचे की ओर जा रहा है उसको माइनस कहेंगे। अब जैसे ये पहला वाला फोर्स है, ये ऊपर की ओर जा रहा है वर्टिकली, दूसरा वाला फोर्स भी ऊपर जा रहा है वर्टिकली, तो दोनों के वर्टिकल कंपोनेंट ऊपर जा रहे हैं तो प्लस में हो जाएंगे। जबकि बात जब की थी हमने हॉरिजॉन्टल की, तो ये जा रहा था इधर, वो जा रहा था उधर, तो एक प्लस होगा एक माइनस होगा, पर वर्टिकली दोनों ऊपर जा रहे हैं। इस तरह से अपन सारे फोर्सेस के कंपोनेंट्स की जो डायरेक्शन है उसको तय कर सकते हैं। और ऊपर की ओर कोई जाता है प्लस, नीचे हो जाता है माइनस, वर्टिकल की बात कर रहा हूँ। और हॉरिजॉन्टल की बात करते हैं तो राइट में जो जाता है वो प्लस और जो लेफ्ट में जाता है वो माइनस। अच्छा, एक और बात, जैसे मैंने हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट निकालने में ये हॉरिजॉन्टल जो फोर्सेस थे इनको एज इट इज़ ले लिया था बिना किसी एंगल के, इधर था प्लस इधर था माइनस, और उसमें वर्टिकल हमने लिए ही नहीं। रिमेंबर, हम जब सिग्मा एच निकालते हैं तो आपको वर्टिकल फोर्स को कंसिडर ही नहीं करना है, क्योंकि अगर कंसिडर कर भी लेंगे तो उसमें कॉस 90 आएगा और कॉस 90 जीरो होता है, वो जीरो हो जाएगा, तो आपको वर्टिकल फोर्स लेना ही नहीं है। यानी जब हम सिग्मा एच निकाल रहे हैं तो आपको दो तरह के फोर्स लेने हैं, या तो हॉरिजॉन्टल फोर्स होगा, उधर हो चाहे इधर हो, इधर होगा तो प्लस ले लेंगे, उधर हो तो माइनस ले लेंगे, या इंक्लाइंड होगा। इंक्लाइंड कौन से क्वाड्रेंट में है, फर्स्ट में, सेकंड में, थर्ड में, फोर्थ में, उसके हिसाब से प्लस या माइनस तय कर लेंगे। वर्टिकल फोर्सेस को हम सिग्मा एच में कंसिडर करेंगे ही नहीं। और जब सिग्मा we की बात करते हैं तो इसके अंदर दो ही तरह के फोर्स आएंगे, या तो वर्टिकल ही आएगा या इंक्लाइंड आएगा। वर्टिकल है तो उसकी दिशा तय हो जाएगी क्वाड्रेंट के हिसाब से, और इंक्लाइंड अगर है, अगर इन, सॉरी, अगर वर्टिकल फोर्सेज है तो ये देखिए ऊपर जा रहा है तो प्लस, नीचे आ रहा है तो माइनस। और हॉरिजॉन्टल फोर्सेस को कंसिडर नहीं करेंगे, क्योंकि आपने अगर कंसिडर कर भी लिया तो एंगल कितना हॉरिजॉन्टल का, जीरो डिग्री, और साइन जीरो जीरो होता है। तो ये फाइनल रहा कि हॉरिजॉन्टल में सिग्मा एच निकालने के लिए आपको हॉरिजॉन्टल फोर्स लेना है या इंक्लाइन लेना है, वर्टिकल नहीं लेना है। सिग्मा we निकालने में आपको या तो वर्टिकल लेना है या इंक्लाइन लेना है, हॉरिजॉन्टल नहीं लेना है। और डिसाइड करेंगे डायरेक्शन उसकी कि प्लस होगी कि माइनस। ये चीज़ करके मैं आपको ये आगे समझाना चाहता हूँ। देखिएगा, ये मेथड जब समझ में आ जाए दूसरा वाला मेथड, तो ये उससे भी इजी बन जाता है। देखिए मैंने ये एक्स एक्सिस बनाई है, ये वाई एक्सिस बनाई है, वो सारे फोर्सेस मैंने मार्क कर दिए जैसे पहले थे। लेकिन पहले जो मैंने मार्किंग की थी वो सब एंगल मैंने यहाँ से मेजर किए थे, यहाँ इसी लाइन से तीस, साठ, नब्बे, एक सौ बीस। इस बार ऐसा नहीं किया मैंने। इस बार देखिए आपको मैंने एक्यूट एंगल ही कंसिडर किए हैं। ये तीस तो ठीक है, साठ भी ठीक है, नब्बे को दिखा नहीं मैंने क्योंकि लाइन वर्टिकल है तो नाइन्टी अपना आप हो गया। और ये जो वन ट्वेंटी था इधर से, वो इधर से साठ हो जाएगा। अब देखिएगा मैं सिग्मा एच निकाल रहा हूँ। मैंने आपको क्या कहा था, सिग्मा एच के अंदर आपको या तो हॉरिजॉन्टल फोर्स ही लेना है या आपको इंक्लाइन लेना है, वर्टिकल को लेना ही नहीं है। ये force root three actually vertical था। तो देखिए मैंने सिग्मा एच में इसको कोई लिया ही नहीं, मैंने केवल चार ही लिए हैं, एक दो तीन और ये चार। ये देखिए पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा। ये फोर प्लस लिया क्योंकि इधर जा रहा है। रूट थ्री कॉस थर्टी इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट है और नेचुरली ये फर्स्ट क्वाड्रेंट में है ना, तो देखिए ये इधर ही जाएगा तो प्लस ही होगा, तो प्लस लिख दिया। ये फाइव भी आपकी फर्स्ट क्वाड्रेंट में ही है तो इसका भी इधर ही जाएगा तो प्लस हो गया, तो प्लस फाइव कॉस सिक्सटी। वो जो आपको दिख रहा है ये वाला थ्री, ये देखिए उधर है तो ये इधर को जाएगा तो माइनस हो जाएगा, तो माइनस थ्री कॉस सिक्सटी।
अब पहले केस में इसको मैं लिखा था plus three cos one twenty, अब लिखा माइनस थ्री कॉस सिक्सटी, तो कॉस वन ट्वेंटी भी माइनस वन बाई टू होता है, तो वो ऑटोमेटिकली माइनस आ जाता है। यहाँ तो माइनस आपको करना पड़ा, उसमें ऑटोमेटिकली आपका जो कैलकुलेटर है वो माइनस दे देगा। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस मेथड से करते हैं। टेक्निकली जो है ये मेथड स्ट्रॉन्ग है, इससे आपके फंडामेंटल क्लियर होंगे और कई मुश्किल सवाल आसानी से हो जाएंगे। वो जो पहला मेथड है वो टेक्निकली स्ट्रांग नहीं है, ठीक है, आपको रट लेना पड़ेगा कि हमको बस लगातार एंगल लेते चले जाना है, तो इनिशियल स्टेज में उसको करें, लेकिन बाद में मैं चाहूँगा कि इसको समझे। ये मैंने सॉल्व किया, ये तो वही आया सिग्मा एच जो पहला आ रहा था थर्टीन बाई टू, उसमें कोई चेंज नहीं है। आप सॉल्व करेंगे तो पहले भी आपका थर्टीन बाई टू ही आया था और इस बार भी थर्टीन बाई टू ही आया है। अब सिग्मा बी की बात करते हैं। जब मैंने वर्टिकल की बात की इसमें, तो आपको हॉरिजॉन्टल लेना ही नहीं है, यानी इस चार को तो आपको लेना ही नहीं है। कहाँ लिया मैंने, लिए कहीं नहीं लिया, बाकी चा-, बाकी चारों लिए मैंने, एक दो तीन चार, देखो ये पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा, इस चार को मैंने लिया ही नहीं। अगर ले भी लेता तो फोर साइन जीरो लिखता और साइन जीरो जीरो होता है, तो कोई फर्क नहीं पड़ा। अच्छा अब देखिएगा, ये ऊपर की ओर जा रहा है प्लस, ये ऊपर की ओर जा रहा है प्लस, ये ऊपर की ओर जा रहा है प्लस, ये भी ऊपर ही जा रहा है। देखिए ये जो फोर्स था इसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट तो इधर को जा रहा था, पर वर्टिकल कंपोनेंट इसका ऊपर ही जा रहा है, यानी कि सभी प्लस हो जाएंगे। ये तो आ जाएगा रूट थ्री तो as it is, root three आ गया एज it is. मैं चाहता तो साइन नाइन्टी कर सकता था, रूट थ्री साइन नाइन्टी पर साइन नाइन्टी वन ही होता है। तो आपको मैंने कहा ना, जो वर्टिकल फोर्स है उसको एज it is ले लो। अगर कोई वर्टिकल फोर्स नीचे होता मैं उसको माइनस ले लेता, बस कोई साइन वाइन लगाने की जरूरत नहीं, क्योंकि अगर साइन लगाता तो ये अगर नीचे होता तो ये साइन टू सेवेंटी डिग्री होता और sine two seventy minus one ही होता है। एनीवेज ये आपने लिया तो root three sine thirty, five sine sixty, root three as it is और ये थ्री साइन सिक्सटी। पहले मैंने मेथड में लिखा था थ्री साइन वन ट्वेंटी, इस बार लिखा मैंने थ्री साइन सिक्सटी, वैल्यू दोनों की सेम ही आएगी। जो वैल्यू पुट की मैंने ये वही आया जो कि पहले था eleven root three by two. तो मैंने आपको क्या किया है कि इस क्वेश्चन में जितने भी फोर्सेज हैं उनको हॉरिजॉन्टली और वर्टिकली रिजॉल्व करके उनके एल्जेब्रिक सम यानी कि sigma H which is algebraic sum of all the vertical of all the horizontal forces और sigma V that is algebraic sum of all the vertical forces उनको निकाला है। और वो आंसर आपके फाइनली सिग्मा एच तो आया था thirteen by two kilo newton और सिग्मा we आया था eleven root three by two kilo newton. अब हमारा फाइनल दौर शुरू होता है कि भाई what is resultant are. तो आप जानते ही हैं कि जो Resultant आर होता है वो अंडर रूट सिग्मा एच का स्क्वायर प्लस सिग्मा वी का स्क्वायर होता है, क्योंकि ये जो हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल कंपोनेंट 90 डिग्री पे होते हैं और जब दो फोर्स 90 डिग्री पे एक्ट करते हैं ना तो उनका Resultant होता है under root, फ़र्स्ट फोर्स का स्क्वायर प्लस सेकंड फोर्स का स्क्वायर। तो सिग्मा एच कितना था? तेरह बटा दो, सिग्मा बी ग्यारह रूट तीन बटा दो, ये रख दिए और सॉल्व किया तो ये एक सौ उनसत्तर बटा चार प्लस तीन सौ तिरसठ बटा चार तो पाँच सौ बत्तीस बटा चार तो एक सौ तैंतीस, तो उसका रूट लिया तो ग्यारह पॉइंट पाँच तीन दो छः किलो न्यूटन आंसर आ गया। अब निकालनी इसकी डायरेक्शन, तो डायरेक्शन के लिए देखिए बड़ा सिंपल सा मैटर है। ये आर हो गया Resultant, हमने इस ट्रायंगल को कंसिडर किया, इस ट्रायंगल को, ये इसकी डायरेक्शन है थीटा, किसकी? Resultant की, किसके साथ? ये एंगल है विद हॉरिजॉन्टल, यानी कि positive direction of X axis. अगर मैं कहूँ ये ट्रायंगल में टेन थीटा कितना होगा तो होगा परपेंडिकुलर अपॉन बेस, यानी कि लंब बटा आधार। ये कितना होगा? ये उतना ही है जितना कि ये है eleven root three by two, और ये कितना है थर्टीन बाई टू। तो eleven root three by two में थर्टीन बाई टू से भाग लगा दिया, सिग्मा बी में सिग्मा एच का भाग लगा दिया, तो हमारे पास आ गया eleven root three by thirteen. Solve किया, टेन थीटा आ गया one point four six double five eight. और टेन थीटा की जब वैल्यू आती है तो उसका इन्वर्स निकाल के फ्रॉम योर कैलकुलेटर आपने एंगल निकाला tan inverse one point four six double five eight, तो पचपन पॉइंट छः नौ तीन डिग्री आया। देखिए मैं आपको समझाता हूँ, कई बार बच्चे निकाल नहीं पाते हैं। देखिएगा ये जो इलेवन रूट थ्री बटा थर्टीन, इलेवन रूट थ्री बटा थर्टीन, ये देखिए आप इलेवन रूट थ्री बटा थर्टीन, ये मैंने पहले क्या किया, रूट थ्री किया, ये रूट दबाया, थ्री दबाया, ये रूट थ्री आ गया, इंटू इलेवन इंटू इलेवन किया, बटा थर्टीन बटा थर्टीन किया, तो one point four six double five eight, ये देखिए one point four six double five eight, ये वैल्यू आ रही है टेन थीटा की। मुझे चाहिए थीटा, मैं क्या करूँगा, इन्वर्स दबाऊँगा, ये दबाया मैंने शिफ्ट, और ये दबाया मैंने टेन, ये दबाया मैंने is equal to, तो ये आ गया पचपन पॉइंट छः नौ तीन डिग्री। ये देखिएगा पचपन पॉइंट छः नौ तीन डिग्री। अब इस एंगल को नॉर्मली हम ऐसे दिखते हैं डिग्री मिनट सेकंड, तो देखिए पचपन पॉइंट छः नौ तीन डिग्री आपको दिख रहा है ना, ये एक बटन है यहाँ पे जिसमें लिखा हुआ है डिग्री मिनट सेकंड, इसको दबाएंगे तो आ गया पचपन डिग्री इकतालीस मिनट और छत्तीस पॉइंट एक सात सेकेंड, इसको हम छत्तीस लिख सकते हैं। देखिए लिख दिया मैंने पचपन डिग्री इकतालीस मिनट और छत्तीस सेकेंड, पचपन डिग्री इकतालीस मिनट और छत्तीस सेकेंड। तो मैं समझता हूँ कि मैंने आपको इस प्रकार का कोई भी क्वेश्चन आने के लिए अगर एग्ज़ाम आ जाए आप उसको अच्छे से अटेम्प्ट कर सकते हैं। तो मेरी शुभकामनाएं आप लोगों के साथ में है। आप अगर कोई भी क्वेश्चन पूछना है तो मुझे इस नंबर पर व्हाट्सअप कर सकते हैं, nine five two one double six three zero six four. आपके क्वेश्चन का जवाब मिलेगा मैकेनिक्स के अंदर, B.Tech में जो आप पढ़ रहे हैं सारे जने। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा हो इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे YouTube channel MATHS ERA and CIVIL ENGINEERING by R. P. VYAS को सब्सक्राइब करना ना भूलें। It is all over about this video. Thank you.